अस्सलाम प्यारे बच्चों, मैं आपका टीचर AEJAZ ALI URDU की क्लास तीसरी जमात की क्लास में आप तमाम बच्चों का इस्तकबाल करता हूँ। आप तमाम जानते हैं कि फ़लों का राजा आम होता है। ज़रा मुझे बताओ, जंगल का राजा कौन है? शाबाश, जंगल का राजा शेर है। और परिंदों का राजा कौन है? परिंदे, परिंदों में राजा, परिंदों का राजा रहेगा हम्म, मोर। परिंदों का राजा मोर है। तो इसी तरह हम आज आपकी दरसी किताब में से ही एक ऐसी ही जंगल की कहानी पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए चलिए चलते हैं। सबसे पहले मुझे ज़रा इस तस्वीर के बारे में कुछ बताइए कि इस तस्वीर में कौन-कौन से जानवर आपको नज़र आ रहे हैं। कौन-कौन से जानवर नज़र आ रहे हैं इसमें? हाँ, ये Lomdi है, शाबाश, एक Lomdi, kachwa, शेर, ये तमाम कहाँ रहते हैं? सूखे में रहते हैं। लेकिन जो ये kachwa है ये ज़मीन पर रहते हैं। Kachwa जो है ज़मीन पे भी रह सकता है और पानी में भी रह सकता है। इसी तरह मेंढक भी ज़मीन पे भी रह सकती है और पानी में भी रह सकती है। जबकि मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है, ये पानी के बगैर नहीं रह सकती। तो आइए आपकी दरसी किताब में से एक बड़ा ही मज़ेदार सबक पढ़ने जा रहे हैं हम, जिसका नाम है Lomdi और kachwa। Lomdi और kachwa। चलिए ठीक है, शुरू करते हैं। मेरे पीछे पीछे आप भी दोहराइए। चलिए शुरू करते हैं। किसी जंगल में एक तालाब था। तालाब में खूब सारी मछलियाँ और मेंढक मिलजुल कर रहते थे। उन मछलियों और मेंढक के साथ एक बड़ा सा kachwa भी रहता था। उस कछुए की दोस्ती एक Lomdi से हो गई। किसकी दोस्ती हो गई? कछुए की और Lomdi की। Lomdi उसी तालाब के किनारे एक चट्टान के भट्ट में रहा करती थी। कहाँ रहती थी? चट्टान की भट्ट में। Kachwa जब तालाब में तैरते तैरते उकता जाता तो किनारे पर आकर धूप में पड़ा रहता। Lomdi भी वहाँ आ जाती। दोनों दोस्त जंगल के दूसरे जानवरों, फलों, फूलों और परिंदों की बातें करते। एक दिन दोनों तालाब के किनारे इधर-उधर की बातें कर रहे थे। उन्होंने शेर की दहाड़ सुनी। आपको आती है शेर की दहाड़ निकालना? हाँ। अरे भागो भागो, Lomdi चिल्लाई, शेर आया शेर आया। बच्चों, तुम जानते हो कि kachwa धीरे धीरे चलने वाला जानवर है। कछुए और खरगोश की कहानी सुने ना? इसकी पीठ पर पत्थर की तरह सख्त खोल होता है जो उसकी हिफाजत करता है। उसने जब Lomdi की आवाज़ सुनी और उसे भागते हुए देखा तो घबरा गया। उसने देखा कि मैं तो तालाब से बहुत दूर आ गया हूँ, अब दौड़कर तालाब तक नहीं जा सकता।
शेर ने दहाड़, शेर की दहाड़ फिर सुनाई दी और अचानक वो झाड़ियों से निकल आया। kachwa बेचारा अब क्या कर सकता था? उसने डर के मारे अपना सर अपने खोल में छुपा लिया। शेर ने कुछ, शेर ने kachwe को अपना सर छुपाते देख लिया था। उसने गुर्राकर छलांग लगाई और kachwe को दांतों से जकड़ लिया। ये सारा तमाशा lomdi अपने भटके सुराख से देख रही थी। अरे बेचारा kachwa, वो बड़बड़ाई। शेर ने आखिर उसे पकड़ ही लिया। काश वो भागकर तालाब में चला गया होता। Lomdi ने देखा कि शेर kachwe की पीठ पर दांत गड़ाने की कोशिश कर रहा है। अब मैं अपने दोस्त को कैसे बचाऊं, lomdi ने सोचा। वो शेर के गुर्राने की आवाज़ सुन रही थी। अचानक उसे एक तरकीब सूझी। वो हिम्मत करके भट्ट से बाहर आई और शेर के पास पहुंचकर बोली, महाराज, इस kachwe को इस kachwe की पीठ पर आपके दांतों और नाखूनों का कुछ असर नहीं होगा। इसे मारने की एक तरकीब बताऊं आपको? शेर गुर्रा कर बोला, हाँ हाँ ज़रूर बताओ। महाराज, आप इसे तालाब के पानी में छोड़ दें। पानी में रहने से इसकी पीठ का खोल नरम हो जाएगा, तब आप इसे आसानी से चबा सकेंगे। ये सुनकर शेर खुश हो गया। अरे वाह बी lomdi, तू तो बड़ी अक्लमंद है, कहकर वो kachwe को मुंह से मुंह में पकड़कर पकड़े हुए तालाब की तरफ भागा। Kachwe का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। तालाब के पास पहुंचकर शेर ने kachwe को दूर पानी में उछाल दिया। Kachwe को और क्या चाहिए था, शेर ने खुद उसे तालाब में डाल दिया। वो तैरकर बहुत गहराई में एक चट्टान के नीचे जा छुपा। अब शेर kachwe को पकड़ नहीं सकता, क्योंकि शेर ज़मीन पर रहता है, उसे पानी में नहीं रह सकता वो, जबकि kachwa पानी में और ज़मीन में दोनों जगह रह सकता है। Lomdi ने जब देखा कि उसका दोस्त की जान बच गई तो वो भी दूर जंगल में भाग गई। ये कहानी सलीम शहजाद की लिखी हुई है और ये तस्वीर में वहीं का मंजर है जंगल का। आइए अब इस कुछ आपको अल्फाज मानी। भट्ट, पहला भट्ट यानी छोटा सा गार जिसके अंदर lomdi रहा करती थी। तरकीब यानी तरीका। एक जुमले में जवाब लिखना है, बड़े आसान है, हमने सबक पढ़ चुके हैं, उसके जवाब भी देख लेंगे। तालाब कहाँ था? तालाब जंगल में था। Kachwa किसके साथ रहता था? जवाब, kachwa lomdi के साथ रहता था। सवाल नंबर तीन, kachwa और lomdi किस बारे में बातें करते थे? सोचो।
जंगल के दूसरे फल, फूल, पौधों और जानवरों के बारे में बातें करते थे। सवाल नंबर चार, Lomdi ने चिल्लाकर क्या कहा? जवाब, Lomdi ने चिल्लाकर कहा, भागो भागो, शेर आया। पांचवा, शेर ने कछुए को कहाँ उछाल दिया? जवाब, शेर ने कछुए को तालाब में उछाल दिया। सबक पढ़कर खाली जगह में मुनासिब लफ्ज़ लिखो। सवाल खाली जगह नंबर एक, उन्होंने शेर की डैश सुनी। शेर की क्या सुनी? हा, दहाड़। खाली जगह नंबर दो, उसने डैश कर छलांग लगाई। उसने दौड़कर छलांग लगाई। ये सारा तमाशा Lomdi अपने डैश के सुराख से देख रही थी। Lomdi अपने भटके सुराख से देख रही थी। सवाल नंबर खाली जगह नंबर चार, उसे मारने की एक डैश बताओ आपको। तरकीब, उसे मारने की एक तरकीब बताओ आपको। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल करो। लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल करना है। ये रस है, रस, रस, मुझे गन्ने का रस पसंद है। हो गया जुमले में इस्तेमाल रस का। इसी तरह कड़वा, कड़वा जुमले में इस्तेमाल करो ज़रा। हाँ, दवाई बड़ी कड़वी होती है। मुफीद, मुफीद यानी फ़ायदेमंद। तो चलिए इसका जुमले में इस्तेमाल करते हैं मुफीद को। आप भी सोचिए, मुफीद, हाँ, रोज़ सुबह ब्रश करना दांतों के लिए मुफीद होता है। मजबूत, रोज़ सुबह ब्रश करने से दांत मजबूत होते हैं। रौनक, रौनक, नानी को घर में देख के बच्चों के चेहरे पे रौनक आ गई। अब आपके लिए एक सरगर्मी है, देखिए ज़रा। kachwa, मछली, मेंढक, शेर, Lomdi की तस्वीरें हासिल करके अपनी बयास में चस्पा करो। ठीक है, इनकी जितने भी जानवर इसमें बताए गए उनकी तस्वीरें चस्पा करो और उसके उन तस्वीरों को देख देख कर अपने घर वालों को कहानी सुनाओ। इसी कहानी को ज़ुबानी। इन जुमलों को गौर से पढ़ो। दोनों दोस्त जंगल के जानवरों, फलों, फूलों और परिंदों की बातें करते। Lomdi चिल्लाई, शेर आया, शेर आया। अब इस जुमले में देखेंगे यहाँ पर एक, एक कॉमा आया है। देखिए, हाँ हाँ ज़रूर बताओ। देखो दोनों के बीच में क्या आया है। इन जुमलों में कहीं कहीं निशान, ये ऐसा निशान उल्टा वाह उल्टा पेश लगाया गया है। ये निशान एक से ज़्यादा चीज़ों के बीच में एक ही लफ्ज़ या जुमले की तकरार करते वक्त लगाया जाता है। पढ़ते हुए इस निशान पर कुछ ठहर ठहरा जाता है, इसे सकता कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? सकता। अब देखो डबल से पढ़ेंगे। दोनों दोस्त जंगल के जानवरों, फलों, फूलों और परिंदों की बातें करते। Lomdi चिल्लाई, शेर आया, शेर आया। हाँ हाँ ज़रूर बताओ। देखिए जहाँ पे ये सकता आया मैं थोड़ा थोड़ा रुका हूँ, तो इसलिए पढ़ने में और मज़ा आता है हमें।
चलिए अब देखते हैं और क्या है। हाँ सबक में ऐसे तीन जुमले तलाश करके लिखो जिनके बीच में सख्ते का निशान आया है, उल्टा पेश वाला, कौमा वाला सख्ता जहाँ पर आया है, वैसे जुमले तलाश करके अपने बुक में लिखो, उसकी फ़ोटो भेज, हमें सेंड करो फिर। इन जुमलों को गौर से पढ़ो, हमें आपस में प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। सच्चे दोस्त दुख दर्द में हमेशा काम आते हैं। पढ़ने लिखने के साथ खेल कूद भी ज़रूरी है। इन जुमलों में प्यार मोहब्बत, दुख दर्द, खेल कूद के लफ्ज़ जैसे मानी वाले दो लफ्ज़ों के मिलने से बनते हैं। ऐसे लफ्ज़ हमेशा एक साथ बोले या लिखे जाते हैं, यानी प्यार, मोहब्बत दोनों का मतलब एक ही होता है। दुख दर्द दोनों का ही मतलब एक है, खेल कूद दोनों का ही मतलब एक है, लेकिन इन दोनों को हम इस्तेमाल करते हैं तो हमें जुमला और भी अच्छा लगता है पढ़ने में। दूसरी मिसालें, सोच समझ, खेल तमाशा, खाना दाना, यार दोस्त, इन लफ्ज़ों से जुमले बनाओ आप। यार दोस्त, मैं अपने यार दोस्त के साथ क्रिकेट खेलता हूँ, सोच समझ के बात करना चाहिए। खेल तमाशा देखने हम मेले में गए, मेले में जाकर परिंदों को खाना दाना डाला, बाग में परिंदों को खाना दाना डाला, इस तरह के जुमले इस्तेमाल करते हैं। ये जंगल का राजा शेर, जिसकी हमने अभी कहानी पढ़ी। तो बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? मज़ा आया होगा। आप कहानी को दोबारा पढ़िए और सवाल जवाब बुक में लिखिए और कहानी को अपने अल्फाज में अपने दोस्तों को सुनाइए। शुक्रिया।